Hello friends, welcome you all to my channel named Fundamentals of Pharmacy और आपके सामने आपको बताने के लिए मैं हूँ शुचिता। आज जो है Polarography का सेकंड पार्ट है। जो भी हमने अपने फर्स्ट पार्ट में कवर कर लिया है उस पार्ट को छोड़कर अब हम उसके आगे आने वाले पार्ट्स जो हैं वो कवर करेंगे। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक का बटन जरूर दबाइएगा और साथ ही साथ अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो हम स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट हमारा ये video continuation to the first part of polarography. Let get started. अब आपका पार्ट सेकंड में स्वागत है और अब हम समझेंगे, हमने अभी तक IIkovic Equation समझ ली, अब हम समझेंगे कि कैसे कौन से फोर मेजर गवर्निंग फैक्टर्स हैं जो इन्फ्लुएंस करते हैं IIkovic Equation को। सबसे पहला both M and T. M change with the dimension of capillary, मतलब उसकी length, and applied pressure of Hg reservoir to form the drop. दो चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है चेंज करने के लिए। सबसे पहला तो हमारा एम और टी, जो कि चेंज करेंगे डायमेंशन कैपिलरी के, जो भी उसकी लेंथ है और जो भी प्रेशर हम अप्लाई कर रहे हैं, ताकि जो ड्रॉप है वो विद इन रेंज हमारा गिरे दो से आठ सेकेंड में। दूसरा फैक्टर है हमारा height of Hg column must be maintain constantly. जो हाइट रहेगी हमारे एच जी कॉलम की वो भी कॉन्स्टेंटली मेंटेन होनी चाहिए, ताकि ड्रॉप टाइम जो है वो, अम, सोनली डिपेंड्स करता है कि आप कितना प्रेशर लगा रहे हो कॉलम पे एच जी के। At the tip of DME the analyte solution interface, जहाँ पे हमारा एनालाइट और सॉल्यूशन जो है वो इंटरफेस पे है, आप कितना एच जी को प्रेशर दे रहे हो उस पर डिपेंड करता है हमारा ड्रॉप टाइम। थर्ड है applied voltage in DME assembly is responsible for causing possible changes. और जो हम वोल्टेज अप्लाई कर रहे हैं हमारे ड्रॉपिंग मर्क्यूरी इलेक्ट्रोड की पूरी असेंबली पे, वो भी जो है, जो भी प्रिवेल हो रहा है वो सरफेस टेंशन को जो है सरफेस टेंशन ला रहा है of the drop at the tip of the electrode. वही सरफेस टेंशन बना रहा है ड्रॉप का टिप ऑफ द इलेक्ट्रोड में, जो भी हम अप्लाई कर रहे हैं voltage. Fourth and last factor है evidently the variations in temperature and the viscosity must be at the bare minimum level. Temperature की जो वेरिएशन है, साथ में साथ में जो विस्कोसिटी होती है, विस्कोसिटी मतलब फ्लूइड कितना गाढ़ा है, वो भी जो है वो बहुत ही, अ, मिनिमम लेवल पर must be bare at minimum level, उनका लेवल बिल्कुल कम होना चाहिए ताकि वो डिफ्यूजन कोफिशिएंट को डिस्टर्ब ना करें। वही लोग सबसे ज़्यादा डिफ्यूजन कोफिशिएंट को डिस्टर्ब करते हैं, इसीलिए।
आगे हम बात करेंगे कुछ हमारे Important Definition की, जैसे कि residual current I R, ये क्या होता है? The current that flow in the absence of depolarizer. वो current फ्लो हो रहा है किसके एब्सेंस में? डीपोलराइजेशन के एब्सेंस में। That is due to the supporting electrolyte. और ये क्यों फ्लो हो रहा है? क्योंकि उसका इलेक्ट्रोलाइट सपोर्ट कर रहा है, उसे अपन रेसिड्यू current करें कहते हैं। And this has to be taken into the consideration while interpreting the polarograms. और हमें ये हमेशा कंसिडर में रखना पड़ता है जब अपन पोलैरोग्राम मतलब अपना सिग्मोइड वाला जो कर्व बना रहे हैं तब। It is the sum of relatively larger condenser current IC and a very small faradic current IF. किसका सम है रिलेटिवली? ये दोनों, ये जो हमारा आईआर current है वो एक तो Condenser current और दूसरा हमारा फैराडिक current का सम है। IR equals to IF plus IC. अब यहाँ पे आईसी है Condenser current, वो क्या होता है जान लेते हैं। It is due to the formation of Helmholtz double layer at the mercury surface. Helmholtz की डबल लेयर मरकरी सरफेस पे बन जाती है तो आईसी जो है वो उत्पन्न हो जाता है, बन जाता है। आईएफ फैराडिक current क्या है? It is due to the traces of impurities. जो भी इम्प्योरिटीज प्रेजेंट हैं उनके ट्रेसेस जो है फैराडिक current के रूप में हमें पता चलते हैं। दूसरा हमारा है migration current IM. It is due to the migration of cation from bulk of the solution towards the cathode. ये हमारा कैटायन के कारण है, कैटायन जो माइग्रेशन कर रहे होते हैं बल्क में किसकी तरफ? कैथोड की तरफ, due to the diffusive force irrespective of concentration. इसमें कंसंट्रेशन का कोई लेना देना नहीं होता है, सिर्फ डिफ्यूजिव फोर्स के कारण जो है ये कैटायंस जो है वो माइग्रेट करते हैं और कौन सा current प्रोड्यूस करते हैं? Migration current प्रोड्यूस करते हैं। आगे अपन बात करते हैं Half wave potential की। तो Half wave potential है क्या? At which the concentration of oxidized and reduced form at electrode is equal. Half wave potential वो पॉइंट है जहां कंसंट्रेशन जो ऑक्सीडाइज हो रहा है या रिड्यूस हो रहा है इलेक्ट्रोड सरफेस पे वो दोनों इक्वल होते हैं। That is 50% oxidise and 50% of reduce forms are present. मतलब 50% ऑक्सीडाइज फॉर्म रहेगा और 50% रिड्यूस फॉर्म जो है इस स्टेज पे प्रेजेंट रहेगा। उस स्टेज को अपन कहते हैं Half wave potential. आगे अपन बात करते हैं Limiting current के बारे में, जैसे that is I L. Beyond of certain potential the current reaches a steady state value called limiting current.
जितना भी पोटेंशियल हो current एक प्रॉपर स्टेडी स्टेट में आ जाता है, उसे अपन Limiting current कहते हैं। At this point the rate of ions is equal to the rate of reduction ion. Diffusion ion जो डिफ्यूज हो रहे हैं वो आयन इक्वल होते हैं किसके, the rate of reduction of ion, जितने आयन का रिडक्शन हो रहा है उनके बराबर होते हैं। And the state of electrode is said to be concentration polarised. और दोनों इलेक्ट्रोड की स्टेट को क्या कहते हैं उस वक्त अपन, कि वो कंसंट्रेशन में पोलराइज्ड हो गई हैं और जो current उस पॉइंट पे उत्पन्न हो रहा है या प्रोड्यूस हो रहा है उसे अपन Limiting current कहते हैं। ये देखिए current applied voltage curve, curve आपको दिख रहा है, current यहाँ से अपन बढ़ाते जा रहे हैं। पहले residual current आया, फिर डिकम्पोजिशन पोटेंशियल आया, फिर आपका half wave potential दिखा, फिर डिफ्यूजन current इसको पूरे को बोलते हैं। फिर एक हद के बाद जो है सब बंद हो गया, पूरा पोलराइजेबल हो गया हमारा इलेक्ट्रोड, टोटली पोलराइजेबल आने लगे, तो एक Limiting current आ गया। तो ये उसका पूरा ग्राफ है।
होप आपको आज का ये पार्ट जो भी मैंने बताया या हम लोगों ने डिस्कस किया कह सकते हैं समझ में आ गया होगा। और यदि आपको कहीं भी छोटा सा भी डाउट है तो प्लीज कमेंट में कमेंट बॉक्स जरूर छोड़ें ताकि मुझे पता चले और मैं आपके डाउट्स क्लियर कर पाऊँ। और अगर वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। Thank you for watching.